हर्याना की मुख्यमंत्री मनुहर लाल ने मंगलवार को मिडिया सेंटर के नविनी करण कारियाले का उदखाटन किया हर्याना सचिवाले की आत्वी मंचिल पर मिडिया सेंटर का नविनी करण किया गया इसके साथी मुख्यमंत्री मनुहर लाल ने शेहरी इस्थानी विभाग इनिलामी के लिए पोर्टल भी लॉंच किया सीम ने कहा किस पॉलिसी को बनाने से काम में पारदरशिता आएगी रिपोर्ट देखे अधोनिक तकनिक के सुविधाय सुचना जन संपर के उंभाष्या विभाग द्वारा हर्याना सिवल सची वाले की आठवी मंजिल परिस्त मेडिया सेंटर का नवेनी करन करके उपलब्द करवाई गई है ताकि सरकार के उपलब्दियों को मेडिया के माध्यम से लोगों तक पहुचाया जा सके बहुत प्रसनता की बात है कि अपने इस मेडिया सेंटर को एक परिसकार से और इसकी सुविधाओं को बढ़ाने के नाते से इसको रेनुवेट किया गया है आप लोगों की आवशकता के साब से जिन चीजों की आवशकता है वो सब उपलब्द कराई जा रही है ताके जो कुछ भी देश प्रदेश की जो खबरें होती है समाज को दुनिया को बताने के लिए आप लोगों को जितना फास्ट सिस्टम मिलना चाहिए उतने फास्ट सिस्टम की एक उपलब्दा यहां इस मेडिया सेंटर पर करवाई जाए ताके इधर हम कोई बात कह रहे है और दुनिया को सासर पता लग रही है तो इसकी जो भी स्विधाय देने की एक आवशक्ता थी वो आज पूरी की गई है हमारे डिप्यार शेरी अमेतर जाल जी ने पूरा एक प्रारूप बना करके आप लोगों से प्रामर्श करके इसको अच्छा बनाया है इस संदर में मैं आपको बहुत बहुत बढ़ाई और शुबकामना देता हूँ और इसी प्रकार से आगे भी कोई आवशक्ता होगी तो उसको मुप्रा करते रहेंगे मुख्यमंत्री ने कहा कि कारे का प्रारूप सुचना जनसंपर क्यों भाष्या विभाग के महानिदेश डॉक्टर अमित अग्रवाल ने मेडिया कर्मियों के साथ बैठक कर तयार किया है उन्होंने मेडिया कर्मियों को इसकारे के लिए बढ़ाई एवं शुब कामनाय दी मुख्यमंत्री ने कहा कि आज के दौर में मेडिया के लिए अधोनिक सुविधाओं का होना अत्यन्त जरूरी है इसी जरूरत को ध्यान में रखकर सरकार ने मेडिया के लिए नई सुविधाओं से सुविधाओं से सुविधाओं से अधोनिक मेडिया सेंटर के सुविधा उपलव्द करवाई गई है मेडिया सिंटर में प्रिंट, इलेक्ट्रोनिक वा सोसल मेडिया से जुड़ी तकनीक जरूरतों को उपलब्द करवाया गया है इस दोरान मुख्यमंत्री ने विग्यापन अस्तलों के इनिलामी के लिए पोर्टेल भी लौंच किया जिसके बाद से मनोहरलाल मेडिया से रूबरू है इस औसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि इस पोर्टेल के लौंच होने से शहरी इस्तानी निकाई विभाग के जरीए पारदैशी तरीके से सरकारी भौनों और प्राइवेट भौनों पर विग्यापन लगने के लिए अनुमती प्रदान की जा सकेगी सभी नगर निकायों को कलेक्टर रेट का तिन दश्मलों तो प्रतीशत हिस्सा मिलेगा सरकारी अस्तलों का ये उक्षिन किया जाएगा इसका नियुंतम रेट चार प्रतीशत होगा जिसमें से 40 प्रतीशत एमसी को 60 प्रतीशत भौन मालिक को मिलेगा चंडिगड की आठवी मंजिल पर मिडिया सेंटर का शुभारा में पहुँचे मुख्य मंतरी मनोहर लाल के साथ कैबिनेट मंतरी बनवारी लाल मुल्चन शिर्मा कमल गुपता भी मौजूद रहे सीम के पहुँचने पर जोरदार स्वागत हुँ चंडिगड के लिए संडिगड से पवन सिवर किरिए